अब यदि सूर्य रेखा पर आपको त्रिभुज दिखाई दे जाए, यदि आपको सूर्य रेखा पर एक त्रिभुज दिखाई दे, ये सूर्य रेखा है और इस पर यहां एक त्रिभुज दिखाई दे, तो यह भी बहुत अच्छी प्रगति तरक्की का सूचक है। किंतु यदि इसकी रेखाएं सूर्य रेखा को काट रही हैं तो अब हम इसे त्रिभुज नहीं मानेंगे। ये दो आड़ी रेखाएं सूर्य रेखा को काट रही हैं। सूर्य रेखा में त्रिभुज का मतलब है कि एक रेखा पर त्रिभुज जब होता है तो हम कहते हैं कि रेखा से एक रेखा उठकर दूसरी रेखा के साथ जुड़कर बिना उसे काटे त्रिभुज का निर्माण करती है। इसे प्राचीन ग्रंथों में ध्वज के चिन्ह के रूप में भी अंकित किया गया है। तो या हम इसे ध्वज चिन्ह कह सकते हैं सूर्य रेखा पर, या हम इसे सूर्य रेखा पर त्रिभुज भी कह सकते हैं। यानी कि या तो हम इसे इस तरह से ध्वज का चिन्ह मान सकते हैं कि ध्वज का चिन्ह है जिसका शास्त्र में वर्णन किया गया है, या फिर इसे सूर्य रेखा पर त्रिकोण भी कह सकते हैं। दोनों स्थितियों में फल एक ही होगा। ध्वज चिन्ह का मतलब है कि ऐसे व्यक्ति की कीर्ति पताका फहराएगी। सूर्य रेखा पर त्रिभुज का अर्थ भी यही है कि ऐसे व्यक्ति की कीर्ति उसके बड़े क्षेत्र में फैल जाएगी, तो उसे लोग जानेंगे, वो गुमनाम नहीं रहेगा। यदि ऐसे सूर्य रेखा को, यदि हाथ पर एक सूर्य रेखा हो और इसे आड़ी रेखाएं काटती हो बार बार, ये आपको काफी हाथों में दिखाई दे जाएगा। यदि सूर्य रेखा को बहुत बार बार आड़ी रेखाएं काटे तो ऐसा व्यक्ति बहुत बार अपमान का सामना करता है, बार बार अपमानित होता है। ऐसे व्यक्ति के सामने ये बड़ी समस्या रहती है कि थोड़ी सी वो कीर्ति अर्जित करता है, उसके बाद बड़ी बाधा उत्पन्न होती है और बड़े अपमान का सामना उसे करना पड़ जाता है। यहां उल्टा ही फल हो जाता है। यदि आपको किसी हाथ में सूर्य रेखा दिखाई दे और उसे बुध से आ रही, यहां से विवाह रेखा जो है वो आगे बढ़कर उसे इतनी लंबी हो जाए कि सूर्य रेखा को काट दे, तो ऐसी स्थिति में विवाहिता पत्नी ही ऐसे व्यक्ति के अपमान का, मानहानि का या अ, निश्चित रूप से विनाश का कारण बन सकती है। लेकिन ये बहुत कम हाथों में आपको दिखाई देगी, इतनी लंबी विवाह रेखा बहुत कम ही होती है हाथों में। अब यदि हाथ में आपको सूर्य रेखा दिखाई दे और सूर्य रेखा से ऊर्ध्व रेखाएं उठती हुई दिखाई दे इस तरह से, ये बिल्कुल एक ही स्थान पर यदि उठेंगी, अब यहां दो तरह की ऊर्ध्व रेखाएं हो सकती हैं। एक ये इस तरह से उठें, यदि ये उस तरह से उठें, ये गौपुच्छ जैसी स्थिति बना दें, ये शुभ लक्षण नहीं है। ऐसे व्यक्ति को संघर्ष का सूचक है और बहुत ज्यादा संघर्ष करने के बाद ही ऐसे व्यक्ति को सफलता मिलती है। तो ये तो बहुत अधिक संघर्ष का सूचक है यदि गौपुच्छ हाथ में बना हो तो। लेकिन यदि ये ऐसी स्थिति में नहीं है, ये केवल ऊर्ध्व रेखा, एक रेखा से ऊर्ध्व रेखाएं निकल रही हैं इस तरह से, और ये एक वृक्ष के तरह बन जाए, जैसे एक वृक्ष होता है, आपको एक पेड़ सा खड़ा दिखाई दे, ये बहुत ही शुभ चिन्ह है। इसे गौपुच्छ नहीं माना जा सकता, ये बहुत शुभ है। और ऐसी स्थिति में ऐसा व्यक्ति बहुत अधिक प्रसिद्धि, प्रतिभावान और सफल रहता है। तो ये विशेष सफलता का सूचक है। लेकिन यदि इसके विपरीत आपको हाथ में इस तरह का सूर्य रेखा दिखाई दे कि उससे नीचे की ओर रेखाएं गिर रही हैं, ये वृक्ष जो है आपको उल्टा ही दिखाई दे, ये बुरी स्थिति है, ये अधोपतन की स्थिति है। इसमें संघर्ष ऐसे व्यक्ति को अधिक रहता है, बार-बार परिश्रम करने के बाद भी उतनी सफलता ऐसे व्यक्ति के हाथ में नहीं लगती है। यदि सूर्य रेखा को हृदय रेखा से आती हुई एक रेखा काट कर चली जाए तो ऐसे व्यक्ति को उसके निजी लोग, उसके अपनत्व जिनसे है, वो लोग काफी क्षति पहुंचाते हैं, उसकी कीर्ति को हानि पहुंचाते हैं, स्वजन निजी लोगों की वजह से ही उसको हानि हो जाती है। यदि बुद्धि रेखा से आ रही ऐसी रेखा, यदि सूर्य रेखा को बुद्धि रेखा से आ रही रेखा, एक एक शाखा बुद्धि रेखा की सूर्य रेखा को काट दे, तो ऐसी स्थिति में हम कहेंगे कि अब ध्यान रखिए दो चीजें हो सकती हैं, और दूसरा वो ऊर्ध्व काटे, साथ ना चले। अगर वो साथ चले तो यह भी एक सूर्य रेखा हो जाएगी और ऐसा व्यक्ति अपनी बुद्धि के दम पर ही सफलता हासिल करेगा। यानी कि अगर आपको दो तरह की रेखा दिखाई दे सकती है, एक रेखा जो इसके साथ चले, ऐसी रेखा दिखाई दे तो ऐसा व्यक्ति स्वजनों और बुद्धि दोनों प्रकार से सफल होगा। लेकिन यदि हृदय रेखा को नहीं छू रही है तो ऐसा व्यक्ति अपनी बुद्धि के द्वारा ही विशेष कीर्ति अर्जित सफलता हासिल कर लेगा, उसे अन्य किसी की सहायता की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। लेकिन यदि ये रेखा इसको काट दे तो ऐसा व्यक्ति अपने निर्णयों के कारण ही अपनी कीर्ति को कलंकित कर लेगा, अपनी सफलता को असफलता में बदल देगा अपनी बौद्धिक निर्णयों के कारण। ये कब होगा? ये तब होगा जब ये बुद्धि रेखा से इसकी आयु की कल्पना कर सकते हैं। ये जो आयु है इससे ये रेखा निकल रही है, तो इसके समय में ऐसा प्रभाव होगा। इसका व्यक्ति की मस्तिष्क रेखा, हृदय रेखा और जीवन सूर्य रेखा दोनों को काटने के कारण अधिक समस्या का सामना ऐसे व्यक्ति को इस समय में करना पड़ सकता है। अब यदि मैंने कहा कि शाखाएं अच्छी हैं, लेकिन यदि शाखा इस तरह की हो तो कि अब मान लें कि हम ये एक त्रिशूल बन रहा है, फिर इसमें एक शाखा निकल आई है, फिर इसमें एक शाखा निकल आई है, फिर इसमें एक शाखा निकल आई है, इसके ऊपर एक और शाखा बन गई है, इस तरह की आपको शाखाएं दिखाई दें सूर्य रेखा पर। अब यह भी एक वृक्ष जैसी संरचना है, किंतु यह अच्छा शुभ लक्षण नहीं है। ऐसी रेखाएं संघर्ष को दिखाती हैं। ऐसा व्यक्ति बार-बार सफलता का प्रयास कर रहा है लेकिन उसे सफलता नहीं मिल पा रही। ये आड़ी टेढ़ी रेखाएं समस्या का सूचक है, संघर्ष का सूचक है। लेकिन बाद में यदि रेखा स्पष्ट हो रही है तो हम कहते हैं कि ऐसा व्यक्ति प्रारंभ में संघर्ष करते हुए बाद में कुछ सफलता हासिल कर लेता है। अब यदि एक व्यक्ति के हाथ में यहां सूर्य रेखा पर क्रॉस का चिन्ह हो, यह निश्चित रूप से बहुत अशुभ लक्षण है। यदि सूर्य रेखा के बीच में या अंत में आपको क्रॉस का चिन्ह दिखाई दे या कई सारे क्रॉस आपको सूर्य रेखा पर दिखाई दे, तो ऐसा व्यक्ति असफलता को बार-बार देखता है और ऐसा व्यक्ति अपमान या अपकीर्ति या फिर प्रतिभा होने के बावजूद सफलता प्राप्त नहीं कर पाता है। आपको बहुत से ऐसे लोग दिखाई देंगे जो बहुत योग्य हैं, उन्हें निश्चित रूप से एक अच्छा कार्य मिल जाना चाहिए, पर वो अपने हर प्रयास में असफल रहते हैं और समस्या का सामना करते हैं। तो ऐसे व्यक्ति के हाथ में यदि आपको सूर्य रेखा पर क्रॉस दिखाई दे तो निश्चित रूप से सफलता मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है। और ऐसा भी हो जाता है कभी-कभी ऐसे लोगों के साथ कि उन्हें सरकारी धन या नौकरी मिले और उसके बाद वो उनसे छिन जाए, तो यह भी समस्या हो सकती है। अब यदि सूर्य पर्वत शुभ स्थिति में है। आपको तीन चीजों पर एक साथ ध्यान देना है। जब आप सूर्य पर्वत पर सूर्य रेखा की बात कर रहे हैं तब आपको सूर्य पर्वत, सूर्य रेखा, आपको तीन चीजें देखनी है। पहला देखना है सूर्य पर्वत, कि सूर्य पर्वत कैसी स्थिति में, वो उच्च है, निम्न है, या बिल्कुल दबा हुआ है, या अति विकसित स्थिति में। सबसे पहला विचार ये करिए। उसके बाद अगला विचार करिए कि इसकी उंगली कहां तक पहुंचती है। क्या ये उंगली तर्जनी के बराबर हो गई है या ये उंगली लंबी होकर मध्यमा के बराबर पहुंच गई है। अब यदि ये उंगली मध्यमा के बराबर पहुंच गई है तो निश्चित रूप से सूर्य का क्षेत्र बड़ा हो गया है और सूर्य के गुण बढ़ गए हैं। और यदि सब शुभ स्थिति हो हाथ में तो ये निश्चित रूप से कीर्ति, सफलता और प्रतिभाओं के भरा हुआ व्यक्ति होगा। फिर तीसरी बात, तो सबसे पहले हमने देखा सूर्य पर्वत की स्थिति, फिर दूसरे नंबर पर हम देखते हैं अनामिका क्या क्या स्थिति है। अनामिका टेढ़ी तो नहीं है, अनामिका मुड़ तो नहीं गई है, अनामिका बहुत लंबी है, बहुत छोटी तो नहीं रह गई है। और तीसरी, इसके बाद हम ये देखेंगे कि अगर ये सब ठीक है तो इसके बीच में यहाँ पर पर्वतों पर, पर्वों पर, उंगली के पर्वों पर क्रॉस के निशान तो नहीं है। ये सब यदि आपको हाथ में सब ठीक दिखाई दे, सब कुछ ठीक दिखाई दे, फिर हम सूर्य रेखा का विचार करेंगे। यदि सूर्य रेखा त्रिभुज से निकल जाए, इस तरह एक त्रिभुज से निकल रहे, तो ऐसी सूर्य रेखा निश्चित रूप से बहुत अच्छी है। मैंने जिन भी हाथों में ऐसी सूर्य रेखा दिखाई देखी है अभी तक, काफी हाथों में मैंने ऐसी सूर्य रेखा देखी है, ऐसे लोगों को एक अच्छी नौकरी, एक अच्छे क्षेत्र में बहुत स्थिर नौकरी करते हुए पाया है, या वो अच्छे प्रशासनिक या अधिकारी पदों पर नियुक्त हैं। तो सूर्य रेखा के बारे में अभी इतना ही। अगर आपको कोई प्रश्न सूर्य रेखा के बारे में हो तो आप टिप्पणी में लिखें, यदि मुझे उसकी जानकारी हुई और अवसर मिला तो आपका उत्तर अवश्य दूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।